सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ जो सिक्स डिफरेंट ग्रेड के पेंसिल होंगे, Dark Pencil. उसके बारे में मैं अपना पर्सनल ओपिनियन देने वाला हूँ और उसके बा उसके बारे में जो रिव्यू आने वाला है वो आज आपको बताऊंगा, कैसे ऑप्ट होते हैं ये पेंसिल और क्या इसमें डिफरेंस है, वो सब मैं आपको आज वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। पहले तो आपको ये पैलेट देखकर पता चल जाएगा कि मैं आज इस वीडियो में आपको क्या डिस्क्राइब करने वाला हूँ। तो ये पैलेट देखने के बाद आपको 50% आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे कि मैं इस वीडियो में आपको क्या दिखाना चाहता हूँ। जो मैंने यहाँ पे सब कुछ डिस्क्राइब कर दिया है, आपका 50% काम मैंने कर दिया है। तो मैं बताना चाहता हूँ आपको कि मैंने सब अभी तक मैंने जितने भी types of Dark Pencil use किए हैं उसका डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पे लिख दिया है। जो अभी तक मैंने Dark Pencil यूज़ किए हैं मेरे पोर्ट्रेट में, तो मैंने six type of Dark Pencil मैंने यूज़ किए हैं मेरे पोर्ट्रेट में। मैं आज आपको बता, बताने वाला हूँ कि क्या-क्या इफ़ेक्ट होने वाला है ये पेंसिल का, Dark Pencil का हमारे पोर्ट्रेट पे। तो ये टिश्यू से क्या इफ़ेक्ट आ सकता है, ब्रश से क्या इफ़ेक्ट आ सकता है, पेपर स्टम्प्स पे क्या इफ़ेक्ट आ सकता है, मोनो इरेजर इस पे ऑप्ट हो सकता है या नहीं ऑप्ट हो सकता है, कॉटन बड्स का इफ़ेक्ट क्या हो सकता है, ये डिस्क्रिप्शन आज मैं आपको वीडियो में देने वाला हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। और इस वीडियो को आखिर तक देखिए, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आखिर में मैं, मैं कुछ अलग बताने, बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो आखिर तक देखिएगा। Thank you. जैसे ही पैलेट में मैंने डिस्क्राइब किया हूँ, अलग-अलग पेंसिल के अलग-अलग इफ़ेक्ट मैं दिखाने वाला हूँ, तो उसके लिए मुझे ये, ये बॉक्स फिल करने पड़ेंगे। तो ये बॉक्स फिल करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो इसीलिए वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो ये मैं बॉक्स फिल करने के बाद आपके पास नॉर्मल, नॉर्मल, नॉर्मल वीडियो में वापस आ जाऊंगा और फिर आपको बताऊंगा कि टिश्यू से, ब्रश से, पेपर स्टम्प से, मोनो इरेजर और कॉटन बड से कैसे इफेक्ट होगा। अभी मैं अल-, आपको अलग-अलग ग्रेड के पेंसिल के इफ़ेक्ट करके दिखाऊंगा। तो मुझे तो कंपैरिजन कॉटन बड से अच्छा टिश्यू का इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि कंपैरिजन देखेंगे आप तो टिश्यू का इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है कॉटन बड से। तो ये आपके लिए बहुत बहुत अच्छी बात है। जो बिगनर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है कि आपको क्या यूज़ करना चाहिए, क्या नहीं यूज़ करना चाहिए, कौन से पेंसिल आपको यूज़ करनी चाहिए हेयर्स के लिए, कौन से नहीं यूज़ करने चाहिए, कौन से पेंसिल के ऊपर आप डिटेलिंग वर्क कर सकते हैं, हेयर के डिटेलिंग वर्क कर सकते हैं या एडिशनल डिटेलिंग वर्क कर सकते हैं, कौन से पेंसिल पे और कौन से पेंसिल पे नहीं कर सकते हैं। तो हम अभी देखते हैं कैमलिन चारकोल के ऊपर क्या-क्या हो पाता है, क्या ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं आ रहा है, जितना हमें चाहिए उतना इफ़ेक्ट नहीं हो रहा है प्रेशर अप्लाई करने के बावजूद भी। अभी हम कॉन्टे पेरिस के देखते हैं कि ये पेंसिल बहुत कम लोग यूज़ करते हैं। ये पेंसिल सौरभ जोशी ऑलमोस्ट यूज़ करते थे डार्क एरियाज ऑप्ट करने के लिए। तो उनका एक वीडियो देख के मैंने ये पेंसिल बाय की थी और बहुत महंगी पड़ी मुझे ये पेंसिल। तो ये पेंसिल मैंने एक ही पोर्ट्रेट में यूज़ की थी, जो, जो मेरा एक कमीशन वर्क था, उसमें एक कपल थे, कपल का जो मेल, मेल कैरेक्टर था उसका सिर्फ मैंने एक कोड बनाया था ये पेंसिल से। उसके अलावा मैंने इसके बाद कभी ये पेंसिल यूज़ नहीं की है। तो उसका भी रिव्यू आपके सामने लेकर आया हूँ। तो कंपैरिजन आप देखेंगे टिश्यू और ब्रश से, मुझे तो लगता है कि बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्मूथ इफेक्ट आ रहा है इस पर। मोनो इरेजर ऑफ नहीं हो पा रहा है इसके ऊपर, तो ये भी शायद आप, ये भी पेंसिल आप हेयर्स के लिए यूज़ नहीं कर सकते। तो ये प्रेशर अप्लाई करने के बाद ऐसा इफेक्ट दे रहा है। तो पोर्ट्रेट में बहुत बहुत बुरा दिख, दिखेगा ये, ये धब्बा धब्बा दिख रहा है देखो, अ, कॉटन बर्ड से। तो मुझे नहीं लगता कि ये बेटर ऑप्शन हो सकता है। तो मुझे लगता है कि कॉन्टे पेरिस के पेंसिल के ऊपर मुझे लगता है कि पेपर स्टम्प ही बेस्ट ऑप्शन है। तो हम आगे चलते हैं आर्ट लाइन की pencil, one of the best pencil in my work. तो मुझे बहुत अच्छा लगता है इससे वर्क करने के लिए। बहुत ही बढ़िया रिजल्ट और बढ़िया ऑप्ट हुआ है ये टेन बी पेंसिल। मुझे तो लगता है इसके कंपैरिजन में मुझे तो लगता है इतना स्मूथ स्मूथ ऑफ ऑप्ट तो कोई भी पेंसिल नहीं हो पाया है अभी तक। तो मुझे लगता है कि ten B is a best pencil for tissue and face detailing work. ये मेरा बेटर ऑप्शन नहीं है। मैंने कभी भी ब्रश कोई भी पोर्ट्रेट में यूज़ नहीं किया हूँ, तो मुझे ब्रश ज़्यादा यूज़ करना पसंद है ही नहीं, मैं यूज़ ही नहीं करता हूँ। मैं ऑलमोस्ट पूरा वर्क मैंने टिश्यू पेपर से ही यूज़ किया है, तो ये मेरे लिए बेटर चॉइस नहीं है। तो मैं आपको फिर बताता हूँ कि मैंने कोई भी ग्रेड का पेंसिल यूज़ करने के बाद उस पर प्रेशर अप्लाई नहीं किया है। प्रेशर अप्लाई करके मैंने कोई भी पेंसिल यूज़ नहीं किया है। तो जो मैंने यूज़ किया है ये नॉर्मल प्रेशर पे ही यूज़ किया है मैंने पेंसिल। फाइनली मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये रिव्यू का रिज़ल्ट क्या है। देख, देखिए Staedtler Staedtler Lumograph black six B, मुझे तो लगता है कि ये टिश्यू से टिश्यू से इफेक्ट इफ़ेक्टिव है। अगर आप टिश्यू यूज़ करोगे तो मुझे तो लगता है कि टिश्यू से बहुत ज़्यादा ज़्यादा अच्छा इफेक्ट दे पा रहा है। बाकी कंपैरिजन ऑल तो देखिए आपके सामने ही रिजल्ट है, बाकी सबके ब्रश से कैसे दे रहा है, पेपर स्टम्प से कैसे दे रहा है, ज़ीरो इरेजर कैसे ऑप्ट हो पा रहा है, कॉटन बर्ड से इफेक्ट कैसे दे रहा है। तो मुझे लगता है कि इसके लिए ये बेटर ऑप्शन है कि टिश्यू आप यूज़ करें। स्टैडलर लूमीग्राफ जब सिक्स बी ब्लैक अगर यूज़ करेंगे आप तो ऑलमोस्ट टिश्यू का टिश्यू का इस्तेमाल करें। Tissue is better than option anyone else. तो मुझे ये स्टैडलर सिक्स बी मुझे तो लगता है टिश्यू से ही यूज़ करना चाहिए। तो Staedtler Mars Lumograph E pencil, ये तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी चीज़ से ये स्मूथ ऑप्ट हो पाएगा। ये Dark Pencil है तो मुझे लगता है कि ये बॉर्डर लाइन के लिए यूज़ यूज़ होता होगा Dark Pencil. उसके अलावा मुझे तो नहीं लगता कि ये कोई भी चीज़ चीज़ के लिए इफ़ेक्टिव है। अगर फेस डिटेलिंग देना है हमको तो फेस डिटेलिंग भी के लिए भी स्मूथ इफेक्ट चाहिए, तो स्मूथ इफेक्ट जैसे चाहिए वैसे तो स्मूथ इफेक्ट हमें कहीं भी मिल नहीं पाया है अदर देन टिश्यू। तो मुझे नहीं लगता कि ये इफ़ेक्टिव है हमारे फेस डिटेलिंग के लिए या या हेयर हेयर ड्रॉ के लिए। तो ये मुझे तो लगता है कि बॉर्डर लाइन के लिए ही ये Staedtler Lumograph E pencil use कर सकते हैं। अदर देन कुछ भी इफ़ेक्टिव नहीं दिख पा रहा है यहाँ पे। तो ये Staedtler Lumograph eight B pencil जो है, जो टिश्यू से इफ़ेक्ट बहुत अच्छा दे पा रहा है। रेस्ट मुझे नहीं कहीं दिखाई देता कि इतना स्मूथ इफ़ेक्ट विदाउट टिश्यू से कोई दे पा रहा है। ब्रश से इफ़ेक्ट देखिए, पेपर स्टम्प से इफ़ेक्ट देखिए, मोनो इरेजर इस पर जैसे चाहिए वैसे ऑप्ट नहीं हो पा रहा है। कॉटन बर्ड्स उतना स्मूथ इफ़ेक्ट नहीं दे पा रहा है। अभी हम बात करते हैं Camlin charcoal soft. Camlin charcoal soft जो पेंसिल है वो ऑलमोस्ट डिटेलिंग वर्क के लिए, हेयर हेयर बड़े बड़े वर्क्स के लिए हम लोग यूज़ करते हैं कैमलिन चारकोल सॉफ्ट। तो ये टिश्यू से बहुत अच्छा ऑप्ट हो पा रहा है, ब्रश से ऑप्ट नहीं हो पा रहा है। पेपर स्टम्प से भी उससे अच्छा ऑप्ट हो पा रहा है जितना टिश्यू से कंपैरिजन टिश्यू और पेपर स्टम्प, तो मुझे लगता है कि पेपर स्टम्प बेटर ऑप्शन है अदर देन टिश्यू ऑप्ट करने के लिए। तो मोनो इरेजर भी इसके ऊपर अच्छी तरह से ऑप्ट हो पा रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे ज़्यादा स्मूथ नहीं किया था, इसीलिए वो ज़्यादा दिखाई नहीं दे रहा है। तो मुझे तो लगता है कि ये ऑप्ट हो हो रहा है मोनो इरेजर ये चारकोल पेंसिल के ऊपर। और कॉटन बड तो मुझे लगता नहीं कि कॉटन बड यूज़ करना चाहिए चारकोल पेंसिल के ऊपर, क्योंकि ये ऐसे ऐसे धब्बे दिखाई देंगे आपको charcoal charcoal pencil cotton bud अगर इसके ऊपर यूज़ करेंगे तो। तो मुझे नहीं लगता है कि ये बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए कॉटन बड यूज़ करना। तो हम कॉन्टा पेरिस की बात करते हैं तो Conta Paris one of the darkest darkest pencil pencil मैंने अभी तक यूज़ की है जो। टिश्यू से उसका इफ़ेक्ट देखिए, टिश्यू से इफ़ेक्ट आ रहा है लेकिन ब्रश से कुछ भी इफ़ेक्ट नहीं आ रहा है। पेपर स्टम्प से other than tissue and paper stump मुझे लगता है tissue is a better option. तो मोनो इरेजर इसके ऊपर थोड़ा भी ऑप्ट नहीं हो पा रहा है। कॉटन बर्ड्स तो ये सिमिलर है कि चारकोल जैसे इफ़ेक्ट दे पा रहा है वैसे ही कॉन्टा पेरिस की पेंसिल भी इफ़ेक्ट दे पा रही है। इसमें जैसे चारकोल में धब्बे दिख रहे थे वैसे ही कॉटन बर्ड्स कॉटन बर्ड्स कॉन्टा कॉन्टा पेरिस पेंसिल के ऊपर धब्बे दिख रहे हैं। तो हम अभी बात करते हैं आर्ट लाइन पेंसिल की। Art line pencil one of the best pencil result for all pencil. तो मुझे ऐसे लगता है कि हम एक पोर्ट्रेट में हम क्या देखते हैं, एक पोर्ट्रेट में हम देखते हैं कि फेस फेस स्मूथ ब्लेंडिंग होना चाहिए और हेयर हेयर के हेयर के डिटेलिंग हम ऑप्ट कर पाए। बस यही दो चीज़ें होती हैं और डार्क होनी चाहिए पेंसिल। ये तीन चीज़ें होती हैं जो हम एक पोर्ट्रेट में देखते हैं। तो मुझे लगता है कि ये तीनों भी ऑप्शन ये art line ten B pencil या आर्ट लाइन पेंसिल में अवेलेबल है। देखो स्मूथ इफेक्ट आप फेस के लिए स्मूथ इफेक्ट चाहिए तो मुझे तो नहीं लगता कंपैरिजन, इसके कंपैरिजन में मुझे तो नहीं लगता इतने ज़्यादा स्मूथ इफेक्ट यहाँ पे थोड़ा दिख रहा है स्मूथ इफेक्ट, लेकिन मुझे तो लगता है आर्ट लाइन पेंसिल का एट स्टैडलर एट बी से ज़्यादा इफेक्टिव है फेस डिटेलिंग के लिए। अगर हम कम ग्रेड यूज़ करेंगे तो मुझे तो लगता है कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। ऑलमोस्ट मैं मेरे पोर्ट्रेट में मैं four B four B pencil use करता हूँ, जो मैं फेस डिटेलिंग करता हूँ उसके लिए फोर बी पेंसिल यूज़ करता हूँ। तो मुझे तो लगता है कि art line pencil one of the best pencil है जो हमको फेस डिटेलिंग के लिए यूज़ करनी चाहिए, फेस फेस स्मूथनेस के लिए यूज़ करनी चाहिए। ये मैंने टेन भी यूज़ की है, फेस डिटेलिंग के लिए इतनी Dark Pencil यूज़ नहीं की जाती है, तो मैंने ये टेन भी यूज़ की है। तो आप फेस डिटेलिंग के लिए टू बी या फोर बी का यूज़ कर सकते हैं, तो ये इससे ज़्यादा लाइट हो गया और इफ़ेक्ट ऐसे ही दिखाई देगा जैसे टेन बी का इफ़ेक्ट दिखाई दिया। तो ये ब्रश से, ये तो मुझे तो नहीं लगता ब्रश से कुछ इफेक्टिव इफेक्टेबल है ब्रश से, तो मुझे तो उतना इफेक्ट नहीं लग रहा है ब्रश से। पेपर स्टम्प से भी बहुत अच्छा इफेक्ट आ रहा है इस पर कंपैरिजन स्टैडलर एट बी, तो मुझे लगता है कि Staedtler eight B A eight B paper stump पे बहुत अच्छा इफेक्ट दे रहा है rather than art line ten B के। और हेयर डिटेलिंग के लिए जो हमें डिटेलिंग वर्क के लिए जो हमें चाहिए वो डिटेलिंग वर्क मुझे लगता है टेन बी पेंसिल दे पाएगा, क्योंकि ये Dark Pencil है टेन बी आर्ट लाइन के टेन बी सबसे ज़्यादा Dark Pencil होती है उसके उसके ग्रेड में, तो टेन बी Dark Pencil है। तो ये मुझे तो लगता है कि ये हेयर के लिए भी, डिटेलिंग वर्क्स के लिए, हेयर ऑप्ट करने के लिए भी बहुत अच्छा इफेक्टिव इफेक्टेबल ऑप्शन है आर्ट लाइन टेन बी। तो आर्ट लाइन टेन बी यूज़ करनी चाहिए हेयर के लिए भी। तो मुझे लगता है कि आर्ट लाइन टेन बी यूज़ कर सकते हैं हम लोग फिर हेयर डिटेलिंग के लिए, हेयर ऑप्ट करने के लिए। और कॉटन बड्स, कॉटन बड्स तो इसके ऊपर कुछ भी इफेक्टेबल नहीं है, तो मुझे लगता नहीं है कि हम cotton buds art line ten B के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे तो नहीं लगता है कि कोई इफेक्ट इफेक्ट आ पाएगा इससे, क्योंकि यहाँ पे तो उतना ज़्यादा स्मूथ इफेक्ट नहीं दे पा रहा है जितना टिश्यू इफेक्ट दे पा रहा है। तो मुझे लग, मुझे तो लगता है कि कॉटन बड्स इफ़ेक्ट नहीं दे पाएगा। तो ये ये पूरे वर्क में मुझे तो ऐसे लगता है कि art line pencil one of the best pencil है, जो हम सब चीज़ में हम यूज़ कर सकते हैं। देखो फेस डिटेलिंग के लिए स्मूथ इफेक्ट चाहिए, स्मूथ इफेक्ट आपको टिश्यू से मिल रहा है, आप टिश्यू से स्मूथ इफेक्ट ले सकते हैं। हेयर डिटेलिंग के लिए आप अगर ज़्यादा ज़्यादा प्रेशर का अप्लाई करोगे तो डार्क हो जाएगी पेंसिल और हेयर भी इजीली ऑप्ट हो पाएंगे। पेपर स्टम्प पे, पेपर स्टम्प पे, स्टम्प भी इसके ऊपर इजीली इजीली अप्लाई हो पा रहा है। प्रेशर पेपर स्टम्प भी बहुत अच्छा इफेक्ट दे पा रहा है पेपर स्टम्प ये ये आर्ट लाइन टेन बी पेंसिल के ऊपर। तो मुझे तो लगता है कि ये पूरे पूरे ग्राफ में मुझे तो लगता है कि ये सबसे सस्ती पेंसिल है आर्ट लाइन की, जो 120 में हमको छः ग्रेड की पेंसिल मिलती है, जो एच बी होती है, टू बी होती है, फोर बी होती है, सिक्स बी होती है और टेन बी होती है। तो ये मुझे लगता है कि आर्ट लाइन पेंसिल कोई भी यूज़ कर सकता है। आप अगर चाहे बिगनर हो या आर्टिस्ट हो, तो मुझे तो लगता है आर्ट लाइन पेंसिल बहुत अच्छा इफेक्ट दे पाएगा। यही सब पैलेट मैंने ये रेडी हो गया है, अभी मैंने अभी आपको डिस्क्राइब कर दिया है सब कुछ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा और शेयर कीजिएगा जिससे किसी किसी की मदद हो सके। अगर कोई बिगनर्स है तो उनको भी ये बहुत इफ़ेक्टेबल है। जो नए नए अभी नए नए अभी आर्ट शुरू कर रहे हैं उनके लिए तो बहुत इफ़ेक्टेबल है, उनको पता नहीं चलता है, वो ऑलमोस्ट कंफ्यूज होते हैं कि कौन सी पेंसिल यूज़ करनी चाहिए, कौन सी पेंसिल कैसे इफ़ेक्ट करती है, कौन से पेंसिल की प्राइस कितनी होती है, अफोर्ड कर पाएंगे या नहीं वो भी पता नहीं होता है। तो मैं तो बोलता हूँ कि बिगनर हो चाहे आर्टिस्ट हो, सबके लिए पैसा बहुत इम्पोर्टेंट होता है। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि art line one of the best pencil है जो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अभी यही सब डिटेलिंग वर्क्स है गाइज। तो प्लीज़ शेयर कीजिए वीडियो को और कमेंट करना ना भूलिएगा। आपको कुछ अगर क्वेरी होगी, आपको कुछ नए नए वीडियो या नए ट्विटर ट्यूटोरियल चाहिए होंगे आपको मेरे चैनल से, तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। और कुछ भी ये वीडियो रिलेटेड कुछ भी क्वेरीज होंगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। इससे और अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहूँगा मैं। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और और अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहूँगा। Thank you so much.